अगला है POLITICAL JUSTICE। POLITICAL JUSTICE में पहला पॉइंट है political justice means treating everyone equally in politics. ठीक है, Social Justice जैसे कि कई तरीके के इश्यूज़ को टैकल करता है, एम्प्लॉयमेंट के भी इशू को, अमीरी पॉवर्टी के भी इशू को, डिजीज़ एंड बहुत सारे सोशल एस्पेक्ट में बहुत सारी चीज़ें आ गई। ठीक है, POLITICAL JUSTICE नाम से ही पता चलता है ये किस चीज़ की बात करता है, पॉलिटिक्स की बात करता है। यानी कि पॉलिटिकल अफेयर्स में जब बात आती है तो वहाँ पर हर किसी को इक्वल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। जैसा कि बहुत अच्छा एग्जाम्पल और सिंपल एग्जाम्पल है वोट, वोटिंग राइट्स। ठीक है, हर किसी को समान राइट है वोट करने का, डजेंट मैटर आप करोड़पति हो या फिर आप रिक्शा चलाते हो, आप जब इलेक्शन होते हैं तो हर किसी के वोट की सेम वैल्यू है। एक वोट उसका भी, एक वोट आपका भी। ये नहीं आपके पास ज़्यादा पैसे हैं तो आपका वोट की वैल्यू चार हो गई, ऐसा नहीं होता। फिर इसके बाद अगला पॉइंट है it grants political rights to all and promotes fair participation in political life. बहुत सिंपल, इसका कहने का मतलब ये है कि पॉलिटिकल राइट्स जो हैं, जैसा कि मैंने कहा राइट टू वोट है ना, ऐसे और भी पॉलिटिकल राइट्स होते हैं, ये सारे राइट्स हर इस किसी को सोसाइटी में मिले और हर किसी का जो पॉलिटिकल अफेयर्स है उसमें इक्वल पार्टिसिपेशन हो सके। अपने अब इक्वल पार्टिसिपेशन में कई चीज़ें आ गई। अगर वो इसको किसी तरीके की प्रॉब्लम है, सपोज कोई माइनॉरिटी ग्रुप है, उनको लगता है कि हमें किस किसी तरीके की प्रॉब्लम हो रही है, तो वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं, राइट टू प्रोटेस्ट भी है उनके पास, पीसफुल असेंबली भी फॉर्म कर सकते हैं, है ना। सरकार से अपनी बात कहने का ये तरीका है, हमारे पास राइट है, फंडामेंटल राइट भी है। तो ये कहीं ना कहीं पॉलिटिकल है नेचर में, और ये भी इंश्योर करता है कि पॉलिटिकल अफेयर्स में हर किसी को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। अगला पॉइंट है it ensures universal voting voting rights के no discrimination in public service. ठीक है, आप आईएएस बनना चाहते हो, जज बनना चाहते हो, कोई भी है ना सरकारी नौकरी आप पाना चाहते हो तो आप बड़ी आसानी से पा सकते हो। वहाँ पर किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन आपके कास्ट की वजह से, आपके पैसे कम ज़्यादा होने की वजह से नहीं होगा। ठीक है, अगर हो भी रहा है तो वो इन इक्वालिटी को इंश्योर कर रहा है। चूँकि बैकवर्ड क्लासेस हमारे जो सोसाइटी है वहाँ पर उन्हें कहीं काफ़ी समय तक दबाया गया है, आगे रखने के लिए हमें उन्हें थोड़े एडवांटेज देने पड़ेंगे, तब जा कर के वो बराबर आएंगे। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी लोगों से नीचे हैं इन जनरल, उनके पास शिक्षा नहीं है, पैसे नहीं है, तो अगर हम उनकी कट ऑफ थोड़ी सी कम रखें तो कहीं ना कहीं वो बराबर आ जाएंगे उन लोगों के जिनके पास बचपन से थोड़े बेसिक पैसे, सुविधाएं और शिक्षा मिल रखी है। ठीक है, तो वो कट ऑफ कम करना इक्वालिटी को इंश्योर करता है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं है वो। ठीक है, अगला पॉइंट है POLITICAL JUSTICE Exist where there is a rule of law, where there is an independent judiciary, where there are election, where there are political parties, where there is freedom of criticism. जहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं, लॉ का रूल ऑफ लॉ होता है, जुडिशरी इंडिपेंडेंट होती है, इलेक्शन होते हैं, देश की सरकार चुनते हैं लोग, तरह पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, मल्टी पार्टी सिस्टम होता है, फ्रीडम ऑफ क्रिटिसिज्म होता है, हर कोई सरकार से क्रिटिसाइज़ कर सकता है, अपनी इच्छाओं की मांग कर सकता है, प्रोटेस्ट कर सकता है। जहाँ पर ये सारी चीज़ें होती है ना, वहीं पर होता है POLITICAL JUSTICE। ठीक, POLITICAL JUSTICE aims to protect individual rights and allow citizens to contribute to the community's wellbeing. It basically ये इंश्योर, ये एम करता है कि जो इंडिविजुअल के राइट्स हैं वो प्रोटेक्ट हों और साथ ही साथ सिटीजन्स को अलाउ करता है कि वो कंट्रीब्यूट कर सके सोसाइटी की, कम्युनिटी की वेलबींग में, उसके वेलफेयर में, उसके देखभाल में। ठीक है, एज एन इंडिविजुअल वो कंट्रीब्यूट भी कर सके अपना और अपने इंडिविजुअल राइट्स को भी प्रोटेक्ट कर सके। This is what POLITICAL JUSTICE aims at, this is the aim, objective of POLITICAL JUSTICE। फिर इसके बाद है Economic Justice। तो Economic Justice सबसे पहला पॉइंट है, Economic Justice means treating everyone fairly without discrimination based on money. That is the important point है। ठीक है, किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, हर किसी को इक्वालिटी होनी चाहिए, पर किस मामले में? All the matters relating to money, based on money. This is the differentiating factor. Social justice में भी पॉवर्टी की बात होती है, Social Justice में भी ये बात होती है कि, अ, अमीर किसी भी तरीके से गरीब को दबा ना पाए, उनका फ़ायदा ना उठा पाए। पर Social Justice एक वाइड पर्सपेक्टिव है। Social Justice में गरीबी भी आती है, गरीबी केवल नहीं, गरीबी भी आती है, और भी चीज़ें हैं जो हमने वहाँ पढ़ी। Economic Justice में केवल उन डिस्क्रिमिनेशंस को रिमूव करने की बात होती है जो पैसे के दम पर, पैसे की वजह से होते हैं, है ना। पैसे की वजह से किसी तरीके की अनइक्वालिटी सोसाइटी में नहीं होनी चाहिए, ये Economic Justice है। Social Justice में पॉवर्टी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, डिजीज़ फ्री एनवायरनमेंट्स, बहुत चीज़ें आ जाती है सोशल एस्पेक्ट में। वर्ड ही है सोशल, तो ऑब्वियस सी बात है। यहाँ क्या है, इकोनॉमिक, तो केवल मनी सेंट्रिक बात होगी यहाँ पे, ये डिफरेंस है। फिर अगला पॉइंट है इट इन्वॉल्व्स फेयर पे। हाँ देखो, pay for work, fair pay for work, sharing of wealth, resources equally, है ना। जो भी सोसाइटी में रिसोर्सेज हैं, जो भी सोसाइटी में वेल्थ हैं, मनी सेंट्रिक, वो सभी बराबर रूप से हर किसी में डिस्ट्रीब्यूट हों, हर किसी का हक हो उस पर। और साथ ही साथ इक्वल पे फॉर वर्क, यानी कि अगर आपसे जितना काम करवाया जा रहा है उस हिसाब से आपको वेतन मिले, उस हिसाब से आपको पेमेंट मिले। ऐसा ना हो आप दस दस घंटे का लेबर करा रहे और आपको कुछ दे नहीं रहे। ये तो हो गया ना गरीब का फ़ायदा उठाना, जबकि एक्चुअल रियलिटी में क्या है, ऐसा होता है। आप देखते हो अगर आप बाहर जाओ तो, अ, बहुत से ऐसे, अ, स्ट्रीट फूड के आपको दुकानें मिलेंगी जहाँ पे बच्चे काम कर रहे होते हैं, बदले में उनको क्या मिलता है, कुछ नहीं देते, बेसिक सी पेमेंट देते हैं, वो भी पता नहीं कभी देते कभी नहीं देते, काम करवाते हैं बस। ठीक है, तो एक्चुअल रियलिटी तो खैर अलग है, बट इस तरीके की चीज़ें डील होती हैं Economic Justice में, ये मेरा पॉइंट है। फिर अगला पॉइंट है exploiting vulnerable people is wrong, वही बात, and everyone should have basic things like food, clothes and shelter, है ना। और जो वल्नरेबल पीपल हैं, जो लोग गरीब हैं, उनको एक्सप्लॉइट करना, उनका फ़ायदा उठाना, ये गलत है। Economic Justice इसी के बारे में बात करता है कि इनका फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। और बेसिक चीज़ें जो हैं, यानी कि रोटी, कपड़ा, मकान, ये तीनों पैसे की वजह से ही आती हैं। घर आपको पैसे की वजह से मिलेगा, कपड़े आपको पैसे की वजह से मिलेंगे, फूड आपको पैसे की वजह से मिलेगा। ये जो बेसिक चीज़ें हैं जीने के लिए, सर्वाइवल के लिए, एक डिग्निफाइड ह्यूमन लाइफ के लिए, वो सभी को मिलनी चाहिए। ये भी आता है Economic Justice में, ठीक। अगला पॉइंट है, a just economy follows the idea of from each according to their ability to each according to their needs. इस पॉइंट का मतलब ये है कि हर किसी को सोसाइटी में उसकी एबिलिटी के अनुसार, उसकी योग्यता के अनुसार चीज़ें मिलें। इसके, इससे बेहतर ये होगा कि हर किसी को उसकी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ें मिलें। अगर आपको ज़रूरत है घर की, आपको ज़रूरत है खाने की, आपको ज़रूरत है ढंग के कपड़ों की, तो इस तरीके की चीज़ें इंश्योर्ड हो सोसाइटी में। लोगों की ज़रूरत पहली प्रायोरिटी हो, ना कि लोगों की योग्यता के आधार पर उनको रिसोर्सेज का एक्सेस देना। ये होता है जस्ट इकोनॉमिक का आइडिया। ये भी Economic Justice में आ गया, ठीक है। बहुत अच्छा डीप पॉइंट है ये कि आपकी योग्यता भले हो करोड़ों कमा लेने की, पर वो पहली प्रायोरिटी नहीं है, वो सेकंड प्रायोरिटी में है, वो नीचे आता है। पहली प्रायोरिटी में क्या है, वो ये कि आपकी ज़रूरत क्या है। अगर आप गरीब हो, आपके पास रहने की छत नहीं, तो पहले हम उस गरीब को रहने की छत देंगे, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। समझ गए? I hope समझ आया हो, नहीं आया तो रिवाइंड करके फिर से सुनो आप। अगला पॉइंट है Economic Justice is important in modern society alongside technological progression, है ना। आप टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है समय के साथ यार, ठीक है, पर अगर सोसाइटी में Economic Justice ही नहीं है, है ना, गरीब जो है बेसिक रहने की छत नहीं, खाने नहीं, कपड़े नहीं है, तो टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस क्या है? मेट्रो क्या करोगे जब आप लोग ही उसमें बैठ ही नहीं सकते, हर किसी को एक्सेस ही नहीं है, सरकार ने बना दिया तो क्या फ़र्क पड़ता है, कोई कई कितने लोग हैं जो बैठ ही नहीं सकते उसमें। टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस अपनी जगह है यार, पर लेकिन सोसाइटी में Economic Justice होना, इंश्योर्ड होना बहुत ज़रूरी है, ठीक। अगला पॉइंट है true freedom includes fairness in money matters as political freedom alone. जैसा कि हमने देखा पॉलिटिकल जस्टिस, ऐसा नहीं कह सकते रिक्शा वाले को वोटिंग राइट्स है तो जस्टिस इंश्योर्ड हो गया, नहीं यार, Economic Justice भी तो होना चाहिए। रिक्शा वाला जितना रिक्शा चला रहा है, जितनी मेहनत कर रहा है, उस हिसाब की पेमेंट उसको मिले, ठीक है, उस हिसाब का इक्वालिटी उसको मिले मनी मैटर के मामले में भी, ठीक है। ऐसा नहीं कह सकते उसको पॉलिटिकल राइट मिल गया, वोटिंग राइट मिल गया, अब तुम बराबर हो गए हमारे, नहीं, मनी भी इंपॉर्टेंट है अपनी जगह, ठीक है, इसको भी इंश्योर करना ज़रूरी है।
फिर पॉइंट है the challenge is to achieve economic and social justice without giving too much power to the, हाँ यही चैलेंज आता है कि हर चीज़ के लिए equal pay for equal work, इसका एक कानून है अगर आपको ना पता हो तो, है ना। और, और भी गरीबों को बचाने के लिए बहुत से कानून नियम कायदे सरकार लाती रहती है, पर पॉइंट ये है कि बिना सरकार के भी सोसाइटी में ये सारी चीज़ें इंश्योर्ड रहें, जो कि एक चैलेंज होता है Economic Justice के केस में, ठीक। लास्ट है हमारा Legal Justice. Legal Justice में सबसे पहला पॉइंट है legal justice is based upon the codes enacted by state and customary rules which are followed by the community, ठीक है। Legal Justice जो है वो बेस्ड होता है उन कोड्स के ऊपर जो कि इनैक्टेड बाय स्टेट, स्टेट्स ने, हमारी सरकार ने बना के रखे हैं। कोड्स क्या है बेसिकली यहाँ पे? कोड्स कहने का मतलब जो किताबें देखते हो ना आप मोटी-मोटी लॉ की, ये क्या, ये जो मोटी-मोटी किताबें हैं ना, अगर आप इन्हें लीगल सेंस में, लॉ के सेंस में, थोड़ा टेक्निकल शब्दों में कहना चाहोगे ना तो उसे कोड्स कहते हैं, इसलिए यहाँ लिखा है कोड्स इनैक्टेड बाय स्टेट, ठीक है। और customary rules which are followed by the community. <clears throat> Customary rules कहने का क्या मतलब है? कई चीज़ें, कई ऐसी प्रथा हैं जो बहुत समय से चली आ रही हैं, ठीक है, और वो आगे चल कर के लॉ बन जाती हैं, रूल बन जाती हैं, ठीक है। तो उनका भी फॉलो अगर होता है सोसाइटी में, वो इंश्योर करना Legal Justice के परव्यू में आता है। वो जो प्रथाएँ, वो जो कस्टमरी रूल्स हैं जो कि बहुत सालों से, पता नहीं टाइम इमेमोरियल से चली आ रही हैं, उनका भी फॉलो, फॉलोएंस होना चाहिए, उनका भी इंश्योरिटी होनी चाहिए सोसाइटी में कि वो जो प्रथाएँ वो चलती रहें, ये भी Legal Justice में आता है, ठीक है। और वैसे तो इन जनरल सेंस में बात करूँ, जब भी कोई जस्टिस शब्द के बारे में सुनता है ना, तो सबसे पहले उसके बारे में लीगल जस्ट का ही सेंस, Legal Justice का ही, अ, पिक्चर आता है। Legal Justice यानी कि कोर्ट, तो उसको पर लेकिन आप ऐसे थोड़ी लिख सकते हो, अपनी हिंदी भाषा में थोड़ी लिख के आओ, एग्जाम में तो आपको टेक्निकल वर्ड्स ही यूज़ करने पड़ेंगे। So that is why this point is here. Legal Justice is based upon the courts enacted by state and the customary rules which are followed by community. अगला पॉइंट है constitution and legislative acts shape the legal aspect of justice. जैसा कि मैंने पहले कहा, जैसे हमारे देश का संविधान है जिसमें कई तरीके के फंडामेंटल राइट्स हैं, आपने पढ़ा होगा, इक्वालिटी, अनटचेबिलिटी नहीं होनी चाहिए, राइट टू एजुकेशन है ना, शिक्षा का अधिकार, ये सारी चीज़ें जो है कॉन्स्टिट्यूशन में है। ऐसे ही जैसे कॉन्स्टिट्यूशन है ना, ऐसे ही बहुत सी और भी लॉ होते हैं, बहुत से और भी एक्ट्स होते हैं जिनको कि टेक्निकल शब्द में कहेंगे लेजिस्लेटिव एक्ट्स होते हैं, जो कि लीगल एस्पेक्ट ऑफ जस्टिस, न्याय का जो लीगल एस्पेक्ट है उसको डील करते हैं, उसको इंश्योर करते हैं, उसको शेप करते हैं, ठीक। तो अगले पॉइंट पर चलते हैं। अगला पॉइंट है legal justice has two dimensions. First is just application of law and the second one is that law must align with the principle of justice. यानी कि Legal Justice की जब हम बात करते हैं तो उसमें दो चीज़ों का इंश्योरिटी ज़रूरी है। पहला कि जो नियम कायदे बने हैं, जैसे कि मान लीजिए जो फंडामेंटल राइट्स हैं, राइट टू इक्वालिटी, अनटचेबिलिटी ना हो, एजुकेशन, राइट टू एजुकेशन, इस तरीके के जो राइट्स हैं इनका एक जस्टिफाइड एप्लीकेशन होना चाहिए, जस्टिफाइड सेंस में एप्लीकेशन होना चाहिए। जैसे मैंने आपको कुछ देर पहले बैकवर्ड क्लासेस का एग्जांपल दिया, उनकी कट ऑफ लो जाती है, इससे डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो रहा है कि उनकी तो कट ऑफ लो गई हमारी आई गई, इससे डिस्क्रिमिनेशन इक्वालिटी इंश्योर हो रही है। ये जस्टिफाइड है क्योंकि उनको शिक्षा नहीं मिलती, क्योंकि जनरली बैकवर्ड क्लास के लोग थोड़े से गरीब होते हैं, जिस वजह से इस तरीके के एडवांटेजेस हमें उन्हें देने पड़ेंगे ताकि वो दूसरे लोगों के बराबर आ सकें। तो ये केवल एक छोटा एग्जाम्पल है, ऐसे और भी बहुत कॉम्प्लेक्स सिनेरियोज होते हैं जहाँ पर कि जो नियम कानून बने हुए हैं, जब आप उन्हें लागू करते हो, अप्लाई करते हो ना सोसाइटी में, प्रैक्टिकल सिचुएशंस में, तो वहाँ पर आपको अपने दिमाग लगाना पड़ता है, जो कि जज और वकील वगैरह जुडिशरी यही तो करती है बैठ करके, सालों सालों केस क्यों चलते हैं इसी वजह से। तो जस्ट एप्लीकेशन ऑफ लॉ एक एस्पेक्ट है, एक डायमेंशन है Legal Justice का, ठीक। दूसरा एस्पेक्ट क्या है, law must align with the principle of justice. जो भी नियम, जो भी आपके कानून हैं वो प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस, कुछ प्रिंसिपल्स ऑफ जस्टिस हैं, जैसे कि इम्पार्शियलिटी ना हो, हर किसी को इक्वली ट्रीट किया जाए, डिस्क्रिमिनेशन ना हो, इसी तरीके के आप सर्च कर सकते हो गूगल पे what are principles of justice, तो आपको मिल जाएंगे। तो कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स हैं, तो जो भी नए नियम कानून सरकार बनाती है वो इन प्रिंसिपल्स पर खरे उतरे, इन प्रिंसिपल के हिसाब से हों, ठीक है। ये बात भी, पहली बात जो एग्जिस्टिंग लॉ है उनका अप्लाई करते समय अच्छे से करें, जस्ट होना चाहिए वो नेचर में। दूसरा, जो भी नियम कानून बना रहे हैं वो लोग नए जो बना रहे हैं वो सारे प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस के साथ अलाइंड होने चाहिए, ठीक। ये दो पॉइंट, ये दो डायमेंशन, ये दो एस्पेक्ट Legal Justice में आते हैं। आगे चलते हैं। और अकॉर्डिंग टू अर्नेस्ट बार्कर, ठीक है, अर्नेस्ट बार्कर को एक थिंक करते, इनके हिसाब से Legal Justice means law aligned with the justice in self. बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है। Legal Justice मतलब कि ऐसा कोई भी लॉ, ऐसा कोई भी कानून जो कि न्याय के साथ अलाइंड है, न्याय को हानि नहीं पहुंचा रहा है किसी प्रकार से, उसके अलॉन्ग साइड है, ठीक। The next point is while the law aims to provide justice, it is not the same as justice itself. Although law जो है, जो हमारी कानून सरकार बनाती है, जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन, उसका एम जो है, ऑब्जेक्टिव जो है, पर्पस जो है, वो ये होता है कि लोगों को न्याय मिले, जस्टिस मिले, बट लॉ ही जस्टिस नहीं होता है, जो कि हमने ऑलरेडी पढ़ लिया ना, हमने Social Justice पढ़ा, हमने Economic Justice पढ़ा, POLITICAL Justice में बहुत सारी चीज़ें आ गई। लॉ, वही मैंने कहा ना, जब भी कोई जस्टिस की बात करता है क्या आता है, कानून, कोर्ट, वकील, जज, ये आता है। नहीं, जस्टिस में वो एक एस्पेक्ट है उसका जो अभी हम पढ़ रहे हैं, ये एक एस्पेक्ट है उसका। जस्टिस में लॉ तो है ही, बाकी और भी बहुत चीज़ें आ जाती हैं, ठीक, यही इस पॉइंट का मतलब है। और फिर अगला पॉइंट है जजेस must uphold the law even if they personally disagree with it morally ठीक है। अब भाई जो नियम कानून हैं उनको जब अप्लाई करने की बात, जैसे मैंने कहा ना दो डायमेंशन है, पहला क्या है, जो नियम कानून बने हैं जैसे संविधान में बना है तो उनको अप्लाई करने का काम किनका है भाई, जजेस का ही तो है। तो जजेस का पर्सनल बायस नहीं होना चाहिए, उनका ऐसा ना हो कि मान लो वो मानते हो पर्सनली अपने मतलब घर परिवार में कि बैकवर्ड क्लासेस को जो कट ऑफ लो जाती, इस तरीके की चीज़ें हट जानी चाहिए, ई डब्ल्यू एस आना चाहिए, बल्कि ये सारी चीज़ें हट जानी चाहिए। वो पर्सनली ऐसा मानते होंगे, ठीक है माने वो, जो माने उससे फ़र्क नहीं पड़ता, बट लॉ में क्या लिखा है, किताब जो लॉ के कोर्ट्स हैं उनमें क्या लिखा है, इन किताबों में कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा है, इन चीज़ों का क्या मतलब है और इन चीज़ों को अप्लाई कैसे करना चाहिए, ये एक जज का काम होता है। भले उन बातों से मॉरली एनी अदर सेंस मैं कहूँगा किसी भी तरीके से वो पर्सनली डिसएग्री नहीं करता, फ़र्क नहीं पड़ता। लॉ अगर उस चीज़ को कह रहा है कि ये चीज़ सही है और ये चीज़ अप्लाई होनी चाहिए तो वो अपना जुडिशियल माइंड अप्लाई करके उन चीज़ों को अप्लाई करे, ठीक है। इस पॉइंट का ये मतलब है। तो बस यार इस आ, इसी के साथ हमारा जो ये जस्टिस का टॉपिक ख़त्म होता है। आई होप आप लोगों को ये टॉपिक समझ आया हो, नहीं आया कोई डाउट रह गया तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी डाल सकते हो। I would be happy to help you guys, ठीक है। तो बस यार इस वीडियो में इतना ही। और हाँ, मैं इधर बीच आपने नोटिस किया होगा कम्युनिटी टैब पे कुछ सेल्फ हेल्प के ब्लॉग्स डालता हूँ, like how to be mindful, और मैंने डाला था अभी कुछ दिन पहले how to get out of comfort zone, ठीक है। ये तरीके के कुछ ब्लॉग्स हैं जो मैं अपनी वेबसाइट पर डाल रहा हूँ, जो कि आपको एज अ Student काफ़ी हेल्पफुल होंगे, तो आप उनको चेकआउट कर सकते हो मेरी वेबसाइट पे, वो मैं डालते रहता हूँ। तो बस यार केवल इस वीडियो में इतना ही। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई। अगर पसंद आई तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं इसी तरीके के एजुकेशनल कंटेंट आपके लिए लाता रहता हूँ। And yeah that's it for today. Thanks for watching and stay tuned for the next one. Bye bye.